अब रुख करते हैं देश की बड़ी खबरों की ओर नोएडा के जिस डॉक्टर ने करॉली बाबा पर किया केस वो बोले इसे सुप्रीम कोर्ट तक गसीटूंगा नमस्कार मैमित कश्यप और आप देख रहे हैं हंगामा टाइम्स नियूस जहां कानपूर के करॉली बाबा न मैंने बाद उनको आया है गुस्सा आइए डालते हैं उत्तर प्रदेश के कानपूर जिले की इस खावर पर नज़र जहां पर यह मामला टूल पकड़ता जा रहा है यह डालते हैं रिपोर्ट पर नज़र नज़रूंगा कानपूर के करॉली सरकार आश्रम में एक डॉक्टर से मारपीट के आरूपी बने संतूर्श सिंग बधोरिया उर्फ करॉली सरकार बाबा की मुश्किल है बढ़ने वाली हैं अपने आश्रम में चमतकार से लोगों को ठीक करने का दावा करने वाले करॉली सरकार के सामने इ योगी सरकार के पुलिस इस बार आश्रम के तमाम रास खंगालने में जुटी है दावा इस बात का है कि करौली सरकार ने नोएड़ा के एक मश्वूर डॉक्टर से मारपीट की चमतकार दिखाने में विफल हुए तो समर्थकों ने जमकर पीटा इतना पीटा कि डॉक्टर सि धार्त ने जब मुकदमा कराया तो यूपी पुलिस कानपूर के करौली सरकार आश्रम में पहुंची अब इस मामले को लेकर तमाम विवाद हैं डॉक्टर के उपर बाबा के कई आरोप हैं वहीं बाबा पर आरोप लगाते हुए डॉक्टर ने साब शब्दों में कहा है कि इसे छोड़ने वाला नहीं हूँ सुप्रीम कोर्ट तक घसीड दूँगा पर योगी सरकार की पुलिस पर भरोसा है वो ये मानते हैं कि कारवाई होगी नोईडा का एक मशूर अस्पताल चलाने वारे डॉक्टर से धार चौदरिया कहना है कि उन्होंने यूट्यूब के व बाबा ने उन्हें पागल कहा इसके जवाब में उन्हों भी बाबा पर अफशाद भी कहे इसके बाद समर्थक उग्र हो गए और उन्हें आश्रम के बाहरी परिसर में ले जाकर मार पीट की नौभरत टाइम्स को दिये एक इंटर्व्यू में डॉक्टर सिधार चौधरी ने क्या रोप लगाए और क्या बाते कहीं आईए सुनाते हैं मैं 22 तारिक को गया था 22 फर्वरी को चार वरी मेरा नंबर आया और जब मेरा नंबर आया तो मैंने बाबा के सामने तुमके जो वीडियो देखे थे मुझे दिखाए गए थे उसमें मैंने उन से जब उन्होंने मसे बात चीट करनी चुरू की तो फिर उसमें मैं उन्होंने मेरे उपर जो है फूक्मार कर ओम शिफ वैलेंसादी के प्रयास किये लेकिन उसका मुझ पर कोई असर नहीं हुआ तो मैंने उन्हों से का कि आप कुछ चमतकार ऐसा करके लिखाओ उसके यह कहा है तो कुछ मिधने और उन्हों नहीं हो पागल तू पागल है और मैंने कहा कि मैंनी हूँ तुम हो पागल तो इसमें फिर जो है उनके जो गुंडे थे भूम जो है मुझे भाद ठीच के ले गए और गैटरी में ले जाके मेरे साथ माल पिट की अपने मेने का एक मेहने करीब एक मेहने बाद जोसर इसap पहले भी आप करवा सकते थे य। इनके का मैं भास तक तो मैं उठने का स्वेस्टेती नहीं था और उसके बाद जैसे भी जो बी वो उसके बारे में मैं जाता है नहीं बता पाओंगा सब मसल्कुन गहे हो तो परिवार से मेरे वादर थे मेरी मज़ञ और मेरी वाइप करते अब सर क्या कारवाый हुई हैं अभी तक तो देखी कोई ठ़िलाल कोई कारवाई हुई नहीं है अभी तक तो जो है वो बाबाई मुझे केमरे पर आकर उल्टे सीजे मेरे उपर आलोप लगा रहे हैं जबकि इसमे फेर इंक्वैरी हो जाए तो दूर का रूद और पानी का पानी हो जाएगा फायर के बाद बाबा आपसे संपर्क करनी कोसिस कर रहे हैं नहीं अभी तक तो उन्होंने कोई संपर्क नी किया अजि कारवाई से दिन नहीं होते तो आगे क्या करेंगे आप देखिए मुझे पुरा विश्वास है यूवीडी पर और उनके राज में ऐसा हो नहीं सकता कि कारवाई ना हो अगर अगर करवाई नहीं होती है तो मैं सुप्रीम कोर्ट तक इस मामले को लड़ने के लिए तैयार हूँ मुझे अपने देश की जुडिशेरी पर पुरा विश्वास है और मैं इस फ्रॉट बाबा को छोड़ूँगा नहीं हंगामा टाइम्स की तमाम खबरों को देखने के लिए हंगामा टाइम्स को सबस्क्राइब कर लिजे और बैल आइकन दबा लिजे अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक बटन प्रेस कर अपनी प्रतिकरिया अमारे कमेंट बॉप में देखने में